हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप लोग? मेरा नाम है आलोक पांडे, your chemistry mentor. आज मैं लेके आया हूँ lecture number two of GOC for class 11 chapter number 12। तो आज हम बात करेंगे नेक्स्ट पेज ऑफ एनसीईआरटी। ये पेज आप अगर ध्यान से देखें शायद आपको दिख रहा होगा या क्लियर नहीं भी हो विजिबल, तो इसमें मैं बता दूं क्या लिखा हुआ है। Structural representation of organic compounds. इसमें ऑर्गेनिक कंपाउंड कैसे रिप्रेजेंट होते हैं, बॉन्ड लाइन क्या है, नॉमेनक्लेचर पे हम एंटर कर रहे हैं। यहां से हमें एनसीईआरटी का साथ थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा क्योंकि एनसीईआरटी यहां पे थोड़ा सा आपका एक कंफ्यूजन क्रिएट करती है। यहां पे आपको थोड़ा सा डीप में चलना पड़ेगा मेरे साथ, और आज का सिलसिला बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। एक बारी देख लीजिए क्या लिखा हुआ है सामने, structural representation of organic compounds. थोड़ा सा आपको आइडिया लग रहा हो, नहीं तो मैं इसको थोड़ा और क्रॉप करके भी दिखा देता हूं या आपको बड़ा करके दिखा देता हूं। कुछ कुछ आपको दिखाई दिया हो बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन। तो चलिए अब हम बात करते हैं नॉमेनक्लेचर की। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज की क्लास शुरू होती है और अपने टॉपिक का नाम क्या है, ऑर्गेनिक नॉमेनक्लेचर। और इस ऑर्गेनिक नॉमेनक्लेचर का जो हम लेवल लेके चलेंगे <clears throat> वो लेवल कहीं ना कहीं क्या है, बेसिक लेवल। पहले बेसिक क्लियर करेंगे फिर हम आगे की तरफ मूव ऑन करेंगे। तो इस बेसिक लेवल में काम क्या करना है, नॉमेनक्लेचर क्या है, तो मैं बता दूं आपको कि जो नॉमेनक्लेचर है उसके टाइप्स हैं। सबसे पहले जो लेवल आया था उसको कहते हैं कॉमन नेम सिस्टम। क्या नाम है, कॉमन नेम सिस्टम। अब सवाल उठता है कि ये कॉमन नेम सिस्टम क्या है या ये कॉमन नेम सिस्टम कहां से आया। तो मेरे प्यारे बच्चों, कॉमन नेम सिस्टम जो है वो कहीं ना कहीं <clears throat> एक एग्जाम्पल से लेके चलते हैं कि जैसे मान लीजिए कोई बच्चा है जिसका नाम है, मान लीजिए चमनलाल नाम है। अब चमनलाल बड़ा इंटेलिजेंट है, जहां भी वो जाता है हर फील्ड में, पढ़ाई में, खेलने में, हर चीज में वो आगे है। तो सब कहते हैं भाई बच्चा हो तो चमनलाल जैसा। अब चमनलाल इतना फेमस नाम हो गया, जैसे शाहरुख खान के टाइम का राज नाम बड़ा फेमस हुआ था, तो सबने अपने बच्चों का नाम क्या रखना शुरू कर दिया, हम अपना चमनलाल लेके चलते हैं। तो क्या नाम था, चमनलाल। अब चमनलाल बहुत सारे हो गए। अब जब कोई कॉलोनी में जाता था, हाँ जी चमनलाल से मिलना है, तो कहते थे कौन सा चमनलाल, छोटा वाला, मोटा वाला, काला वाला, लंबा वाला, चश्मे वाला। ऐसे चमनलाल की आइडेंटिटी लूज होने लगी। फिर चमनलाल ने कहा भाई मेरा नाम असली है राहुल। तो सबने कहा अच्छा अच्छा, राहुल जो चमनलाल के नाम से फेमस है उसका घर कहाँ है, मिल गया। तो ऐसे क्या हुआ, कॉमन नेम हुआ। कॉमन नेम को थोड़ा समझते हैं और मैं दोनों बातें जो बता रहा था आपको समझाता हूं। कॉमन नेम सिस्टम क्या है, this system is based on Source of origin, source of बेटा क्या बोला मैंने, ओरिजिन। सर इसका क्या मतलब है सोर्स ऑफ ओरिजिन? जैसे मान लीजिए सी एच फोर, तो पुराने टाइम में इसको मार्श गैस कहा जाता था, गोबर गैस भी कहते थे, क्योंकि इसका सोर्स क्या था, मार्शी एरिया। जब प्लांट और एनिमल सड़ गल के पानी में चले जाते थे तो वो बहुत ज़्यादा स्मेल पैदा करते थे, तो जो गैस निकलती थी उसको मीथेन कहते थे, जो पुराने टाइम में किस नाम से फेमस थी, मार्श गैस। इसके बाद दूसरा एग्जाम्पल आप देख लीजिए, H C double O H, तो पुराने टाइम में इस गैस को कहते थे, इस एसिड को कहते थे फॉर्मिक एसिड। तो फॉर्मिक एसिड कहाँ से लिया गया था, फ्रॉम फॉर्मिका। और जो फॉर्मिका है वो कहाँ से, क्या है, रेड आंट या रेड एंट, जो भी आप बोलो, लाल चींटी को पीस के या लाल चींटी के सोर्स से इसको बनाया जाता था। फिर आया C S three C double O H, अब ये क्या था, एसिटिक एसिड। अब एसिटिक एसिड कहाँ से लिया गया था, एसिटिका। एसिटिका का मतलब होता है मीन्स विनेगर। क्या होता है मतलब बेटा, विनेगर। तो सिरके से बनाया जाता था ये, ठीक है। ऐसे C S three O H इसको कहा जाता था वुड स्पिरिट, समझ रहे हो आप, ताजी लकड़ी से जो लिक्विड निकलता है वो होता है मिथेनॉल। फिर C two H five O H इसको कहा जाता था ग्रेन स्पिरिट, पुराने जमाने में इसको मदिरा है ना, और आज के जमाने में इसको वाइन कहते हैं। तो ये एनारोबिक फर्मेंटेशन से बनता था ग्रेन्स के, ठीक है, जौ से, अंगूर से। तो ये सारे सिस्टम जो थे ये सोर्सेस के बेसिस पे रखे जाने लगे। फिर ये हो गया बेटा फेल। क्या हो गया ये, फेल, ड्रॉबैक। अब आपसे पूछा जाए कॉमन सिस्टम फेल क्यों हुआ, it failed because so many compounds with same origin were having similar names. क्या हो रहे थे उनके, similar names and hard to separate या hard to distinguish, hard to distinguish. क्या ये बात समझ में आई? एक बारी मैं साइड हो रहा हूं, आप लोग देख लीजिए हमने क्या पढ़ा, common name system. This system is based on source of origin. नाम जैसे सी एच फोर को मार्श गैस, मार्शी एरिया, दलदल, फॉर्मिक एसिड फॉर्मिका, red ant, acetic acid acetica, vinegar. Vinegar कहाँ से मिलता है, शुगर केन, ठीक है। Wood spirit C S three O H को कहा गया, C two H five grain spirit. इतने सारे एग्जाम्पल में फिर क्या हुआ कि जैसे मार्शी एरिया से और भी गैसेस निकलती थी तो कहा गया सबका नाम क्या रखा जाने लगा, मार्श गैस। तो इस वजह से वही जो मैंने बोला कि सबने अपने बच्चों का नाम क्या रखना शुरू कर दिया, चमन लाल, तो प्रॉब्लम आने लगी। वैसे ही मार्शी एरिया से और गैसेस थी तो सबका नाम क्या होने लगा, मार्श गैस। इसीलिए सेपरेशन बहुत ज़्यादा टफ हो गया और इसीलिए ये सिस्टम क्या हो गया, फेल हो गया। बच्चों क्लियर है, ये सिस्टम क्या हो गया, फेल हो गया। अब जो नया सिस्टम आया, जो second level of system develop हुआ, उस सिस्टम को कहते हैं डेरिवेटिव सिस्टम। कौन सा सिस्टम है? Derivative system. अब आखिर ये डेरिवेटिव सिस्टम क्या है और ये कहां से आया? तो this system is based on source compound. जैसे आपको पता हो कि मान लीजिए दादाजी मान लीजिए शर्मा थे, तो बच्चा भी शर्मा होगा, उनका बच्चा भी शर्मा होगा और आने जनरेशन भी क्या है, शर्मा ही होगी। तो मतलब गुप्ता है तो सारे गुप्ता हैं, खान है तो सारे खान हैं। ये कुछ लॉजिक था कि कास्ट जो है वो रिपीट होती है। कुछ इसी तरह का यहाँ पे दिमाग लगाया गया। और इस सिस्टम में क्या बोला गया बच्चों, थोड़ा अलग है, ध्यान से सुनना। जैसे सी एच फोर है तो सी एच फोर का नाम क्या रखा गया, मीथेन। क्या नाम रखा गया, मीथेन। फिर अगला कंपाउंड आया C S three C S three, तो इसका नाम इथेन होना चाहिए, बट इस सिस्टम के अकॉर्डिंग इसका नाम इथेन नहीं था। इसमें बोला गया ये क्या है, ये पापा हैं, हैं और ये मिथाइल है, तो इसका नाम रखा गया मिथाइल मिथेन। क्या नाम रखा गया इसका, मिथाइल मिथेन। फिर अगला कंपाउंड है, मान लीजिए आपका C S three C S two C S three, तो अब इसका क्या नाम होना चाहिए था, तो अकॉर्डिंग टू this system इसका नाम क्या रखा गया, ये रिपीटेड है और ये पापा है, मतलब ये क्या नाम हो गया, इथाइल मिथेन। क्या नाम हो गया बेटा, इथाइल मिथेन। तो ऐसे चलता रहा, methane, methyl methane, ethyl methane, propyl methane. तो सबने बोला यार ये तो सिस्टम को छोटा किया जा सकता है, इसको इथेन, इसको प्रोपेन, ऐसे ब्यूटेन बोला जा सकता था। तो ये सिस्टम का भी अब क्या आने वाला है, ड्रॉबैक। अब आपसे कोई पूछे ये सिस्टम क्यों फेल हुआ, इसका क्या ड्रॉबैक है, तो आप बोलोगे <clears throat> this system failed, this system failed as the name of organic compounds could be more synchronized. जो नाम है वो क्या हो सकता था, और छोटा हो सकता था। मैं साइड हो रहा हूं, एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लें। डेरिवेटिव सिस्टम भी फेल हो गया, ठीक है बेटा। <clears throat> सॉरी, अब आगे बढ़ते हैं। अब आगे का सिस्टम क्या है, आगे हमें क्या देखना है, तो अब आता है असली सिस्टम जिसके बारे में दुनिया बात करती है, और उस सिस्टम का नाम क्या है बेटा? IUPAC system. अब पूछा जाता है कि आईयूपीएसी की फुल फॉर्म क्या है, तो आईयूपीएसी की फुल फॉर्म है international union of pure and applied chemistry, international union of pure and applied chemistry. तो अब आपसे पूछा जाए है क्या ये, तो बच्चों अकॉर्डिंग टू आईयूपीएसी सिस्टम ये बोला गया कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, उसमें दो चीजें हैं। पहला प्रीफिक्स और दूसरा क्या है? सफिक्स। ऑर्गेनिक कंपाउंड में एक चीज क्या बोली गई है बेटा? प्रीफिक्स, और दूसरी चीज क्या बोली गई है बताओ? सफिक्स। ठीक है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग पार्ट है, मन लगा के पढ़ो, आपको बहुत अच्छा लगेगा। प्रीफिक्स बेसिकली क्या होता है? It depends upon number of carbon atoms, number of carbon atoms. और दूसरी चीज है सफिक्स। सफिक्स में आप क्या बोलोगे? इसके दो टाइप हैं, सफिक्स के दो टाइप हैं। पहला टाइप है प्राइमरी सफिक्स और दूसरा टाइप है सेकेंडरी सफिक्स, है ना। अब जैसे कि प्राइमरी सफिक्स आपके कौन-कौन से हो गए, तो एन, ईन और क्या है आइन। और सेकेंडरी सफिक्स क्या होते हैं? Ol, al, oic acid, amine, है ना, बहुत सारे हैं, ब्ला ब्ला ब्ला। तो हमें ये सब डिटेल में पढ़ना है। थोड़ा और एक एग्जांपल से सर क्लियर करो जो आप बोल रहे हो, ये है क्या मुसीबत। तो मेरे प्यारे बच्चों, मैं एग्जांपल लेता हूं जैसे मिथेन का। किसका एग्जांपल लिया मैंने? मिथेन का। तो इस मिथेन में आप देखिए दो है, एक मिथ और एक क्या है एन। तो आप मिथ को क्या बोलोगे? प्रीफिक्स, और कहीं ना कहीं एन क्या है? Primary suffix.
तो एक प्रीफिक्स है और एक क्या हो गया? प्राइमरी सफिक्स। कुछ कुछ आइडिया लगा आपको तो इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। <clears throat> फिर हम आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा आपको प्रीफिक्सेस की नॉलेज देते हैं। Are you ready? I guess yes. चलो तो बेटा अब हम बात करते हैं प्रीफिक्स की। तो क्या है प्रीफिक्स, कैसे आता है प्रीफिक्स? तो आप बोलोगे प्रीफिक्स के बारे में, it is initial of name of organic compound, है ना, बात नंबर एक। दूसरा, it depends upon number of carbon atoms, है ना, ये भी दूसरी बात। अब तीसरी बात, अगर मान लीजिए कार्बन एक है तो हम उसे बोलेंगे क्या? तो अब याद करते चलो, मिथ। दो कार्बन है तो क्या बोलेंगे बेटा? इथ। तीन कार्बन है तो आप उसे क्या बोलेंगे? प्रॉप। चार कार्बन है तो आप उसे क्या बोलेंगे? ब्यूट। पाँच कार्बन है तो उसे हम क्या बोलेंगे? पेंट। छह कार्बन है तो उसे हम क्या बोलेंगे? हेक्स। सात कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? हेप्ट। आठ कार्बन है तो बेटा क्या बोलेंगे? ऑक्ट। नौ कार्बन है तो उसे हम क्या बोलेंगे? नॉन। सात दस कार्बन है तो उसे हम क्या बोलेंगे? डेक। इलेवन कार्बन है तो क्या बोलेंगे? अनडेक। ट्वेल्व कार्बन है तो हम क्या बोलेंगे? डोडेक। थर्टीन कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? ट्राइडेक। फोर्टीन कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? टेट्राडेक। फिफ्टीन कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? पेंटाडेक। सिक्सटीन कार्बन है तो उसे हम क्या बोलेंगे? हेक्साडेक। क्या बोलेंगे बेटा? हेक्साडेक। सेवनटीन कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? हेप्टाडेक। एटीन कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? ऑक्टाडेक। नाइनटीन कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? नाइनटीन कार्बन है तो क्या बोलेंगे? नोनाडेक। ऐसे ट्वेंटी कार्बन है तो हम उसे क्या बोलेंगे? आइकस, है ना। ट्वेंटी वन है तो बोलेंगे हेनाइकस, है ना, हेन आइकस। तो ऐसे डो आइकस, ऐसे चलता रहेगा, है ना। ऐसे थर्टी जो हो जाएगा उसे बोलेंगे ट्राइकंट। फिर ऐसे फोर्टी हो जाएगा तो टेट्राकंट, फिफ्टी पेंटाकंट, बाकी वही चलता रहेगा हेन ट्राइकंट। जैसे अभी ये फिफ्टी वन लिखना है तो आप क्या बोलोगे? हेन पेंटाकंट कंटेन, है ना, अगर एल्केन है। सिक्सटी क्या हो जाएगा? हेक्साकंट। तो ये सब रिपीट होता चला जाएगा। सीधे जब आप सौ पे जाएँगे तो होगा हेक्ट, और एल्केन ही होते हैं जनरली इतने कार्बन वाले, तो उसे हम क्या बोलेंगे, हेक्टेन। तो इसको एक बार आप नोट कर लीजिए, समझ लीजिए। मुझे उम्मीद है अभी तक आपने जो भी लिखा होगा वो आपको समझ भी आ रहा होगा और क्लियर भी हो रहा होगा। Is this clear to everyone? Yes और no? Basics are clear? Okay, तो अब हम बात करते हैं प्राइमरी सफिक्स में अब एन की। अब शुरू होता है प्राइमरी सफिक्स का सिलसिला, प्राइमरी सफिक्सेस। तो मेरे प्यारे बच्चों, प्राइमरी सफिक्सेस में सबसे पहले जो शुरुआत होती है वो होती है एल्केन की। अब मन में बात आती है कि एल्केन है क्या, इनके बारे में सारी नॉलेज हमें होनी चाहिए। तो हम सबसे पहला पॉइंट बोलेंगे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स, दूसरा सिंगल बॉन्डेड, सिंगल बॉन्डेड तो सिंगल बॉन्ड इनमें पाई जाती है। तीसरा इनका जो फॉर्मूला होता है, सिंगल बॉन्ड क्या होती है, सिग्मा, और हाइब्रिडाइज्ड कार्बन होते हैं sp3 hybridised carbon. जो कार्बन होंगे उनकी हाइब्रिडाइजेशन क्या होगी, sp3। फिर फॉर्मूला इनका क्या होगा, C N H two N plus का टू, एन क्या होगा, one two three and so on. ठीक है, अब शुरुआत करते हैं सबसे छोटे की। मान लीजिए एन की वैल्यू वन है तो आप बोलोगे C one H two into one plus two, तो ये बन गया C H four. C H four में कार्बन और चारों साइड क्या लगा लो, हाइड्रोजन। तो अगर आपसे इसका नाम पूछे तो आप बोलोगे प्रीफिक्स क्या था, एक कार्बन है तो मिथ, और सिंगल बॉन्ड है तो क्या लगा दोगे, एन। तो इसका नाम क्या हो गया बेटा, मिथेन। क्या नाम है इसका, मिथेन। अब अगर एन की वैल्यू टू है तो फॉर्मूला होगा सी टू एच सिक्स। कैसे हुआ C two H six sir, तो टू टू जा फोर प्लस टू, तो आप देख लो सी टू एच सिक्स, इसमें दो कार्बन को आप ऐसे दिखा दोगे और इसके वैलेंसी पूरी करने के लिए तीन हाइड्रोजन यहाँ आएँगे क्योंकि वैलेंसी चार होती है। तो ये बन गया C S three bond C S three, और आप इसको किस नाम से जानोगे, तो ये नाम है बेटा इथीन। ठीक है, अगर मान लीजिए एन की वैल्यू थ्री है तो सी थ्री एच एट हो गया। फॉर्मूला तो समझ ही रहे हो ना, two into three plus two, तो ये हो गया बेटा सी थ्री एच एट। जब आप इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे मैं थोड़ा छोटा छोटा बना रहा हूँ, तीन कार्बन और ये जो बॉन्ड फ्री है यहाँ के कौन लगेगा, हाइड्रोजन।
तो इसको आप लिख सकते थे C S three C S two C S three, तीन कार्बन है तो प्रॉप और सिंगल बॉन्ड है तो क्या आ जाएगा, एन। I guess आपको ये बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, समझ में आ रहा होगा। तो इस तरीके से हमने एल्केन की शुरुआत की है। Saturated hydrocarbon, single bonded, suffix क्या है, एन, है ना। अगर मैं यहाँ पे सफिक्स बोलूं तो यहाँ लिख सकते हो कि सफिक्स इनका क्या होता है, एन। बाकी फॉर्मूला तो आप देख ही रहे हो, C N H two N plus two का फॉर्मूला यहाँ पे वैलिडेट होता है, क्लियर होता है। अब बच्चे आगे बात करते हैं थोड़े से और आगे एग्जाम्पल्स लेके कि मान लीजिए हमने बोला अगर एन की वैल्यू एट है तो आप क्या करोगे, C eight H two into eight plus two बोले तो सी एट और एच एटीन। अब इसमें आप आठ कार्बन को सिंगल बॉन्ड से जोड़ दोगे, कितने हो गए, one two three four five six seven और ये क्या है, एट। अब जो बाकी बची जगह है वहां पे आपको क्या लगाना है, हाइड्रोजन। यस और नो, हाइड्रोजन ही तो लगेगा। अब सब जगह क्या लगा दिया आपने, हाइड्रोजन, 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 सब जगह क्या लगा हुआ है बेटा, हाइड्रोजन। ठीक है, अब इसके स्ट्रक्चर को जनरेट करेंगे तो जो स्ट्रक्चर यहाँ पे तैयार हुआ उसको आप ध्यान से देखोगे तो C S three, C S two, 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 one two three four five six seven और लास्ट में क्या आ गया, सी एस थ्री। तो इतना बड़ा कोई लिखना नहीं चाहता, इसलिए इसको कंडेंस करना सीखा गया। C S three, C S two कितने टाइम, सिक्स टाइम और सी एस थ्री। तो स्टार्टिंग और एंड तो दिखाना पड़ता है। तो इस कंपाउंड का जो नाम है वो क्या हो गया, ऑक्टेन। और सारे स्ट्रेट चेन में तो यहाँ एक नया वर्ड आएगा एन। अब ये एन क्या है सर, यहाँ पे एन का मतलब मैं आपको सिंपल बता दूं, एन का मतलब है बेटा नॉर्मल। नॉर्मल का मतलब होता है without any branch, without any branch. बोलो क्लियर हो गया। और इस वक्त जो आपको ये फॉर्मूला दिखाई दे रहा है इसको कहा जाता है कंडेंस्ड फॉर्मूला। क्या कहा जाता है, कंडेंस्ड फॉर्मूला। ठीक है, देख लीजिए एक बारी, मैं साइड हो रहा हूँ। Condense formula, elaborated formula, bond line formula. अब बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन एक अलग चीज है, बट उससे पहले आपको एल्काइल जानना जरूरी है। तो उसके लिए हम अभी इसको तो इतने पे थोड़ा सा एक दो एग्जांपल पे क्लियर करेंगे। एल्काइल और lowest locant rule, even alkene और एल्काइन, वो सब हम एक वीडियो में कवर करने वाले हैं। अभी हम इसमें एक चीज आपको और बताते हैं। जैसे क्वेश्चन आ जाए आपके एग्जाम में, पूछ लिया जाए write condensed formula of सबसे पहले क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाता है, सपोज एन डेकेन। अब एन डेकेन का आपको क्या बनाना है, कंडेंस फॉर्मूला। तो आप सिंपल क्या करोगे, डेकेन में 10 कार्बन है तो स्टार्टिंग और एंड के सी एस थ्री को लिख दोगे, बीच में सी एस टू कितने टाइम आएगा, 8 टाइम। तो इसे आप क्या बोलोगे, एन डेकेन। दूसरा आपसे कहा जाता है एन हेप्टेन, बहुत सिंपल सिंपल पूछ रहा हूं, एन हेप्टेन। तो आप क्या करते हैं, एन हेप्टेन गेस करो। यस सर हमें आता है, बहुत ईजी है, C S three, C S three और जो बीच में सी एस टू आएंगे वो कितने आएंगे, 5 टाइम्स। तो I think आप ये बड़े आराम से कर लोगे। यहाँ पे कार्बन का जो नेचर है वो टेट्रावेलेंट है, और अगर मैं इसकी ज्योमेट्री बनाता मीथेन की, मीथेन की ज्योमेट्री अगर आपको देखनी होती तो ये भी बड़ी काम की चीज़ है, पता होना चाहिए। ये कार्बन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन और ये हाइड्रोजन, इसमें जो एंगल होता वो 109.5 डिग्री होता, 109.5 डिग्री। I hope आपको अभी तक ये सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। एल्केन क्या होता है, एल्केन का बॉन्ड लाइन रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, इसको कैसे कंडेंस करते हैं, प्रीफिक्स क्या है, सफिक्स क्या है, नॉमेनक्लेचर के टाइप क्या हैं। अब जो अगली वीडियो हम जनरेट करेंगे उसमें हम करने वाले हैं alkyl group, lowest locant rule, alkene, alkyne. तो वो बड़ी ही इंटरेस्टिंग क्लास होगी, उसमें मैं आपको आइसो और नियो भी बताने की कोशिश करूंगा। तो फटाफट फटाफट हम 1 से 2 घंटे की वीडियो बना के डिस्कस करेंगे, और जिससे कि आपका सीबीएसई लेवल पे नॉमेनक्लेचर क्लियर हो। फिर हम इसको और एडवांस लेवल पे भी लेके चलेंगे। तो आज की क्लास को हम यहीं पे ओवर करते हैं। आप जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लग रही है, आपको इसमें कोई इंप्रूवमेंट चाहिए, कुछ चेंजेस चाहिए, जो भी आपको लगे उसको ज़रूर बताएं, और अगर समझ में आए, पसंद आए तो आप बाकी लोगों को भी रेफर करें। Thank you so much, bye bye, take care.